Hi guys, this is Shomojit Bonik and welcome to another new video from my channel BioMedKit with Banik. तो पिछले वाले वीडियो के बाद बहुत सारे स्टूडेंट ने ये पूछा था मुझसे कि भैया Diamond Harbour Government Medical College में जब हम लोग फीस स्ट्रक्चर देख रहे थे तो वहां पर दिया हुआ है 52,450, ये क्या सही टाइप किया है या प्रिंटिंग मिस्टेक है? इसको लेकर ही छोटा मोटा करके डिस्कशन कर दीजिए। एंड आपका Medical College मतलब Diamond Harbour Government Medical College में क्या फीस स्ट्रक्चर है उसको डिटेल में बताइए, ठीक है। तो उसीलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। आज के इस वीडियो में हम लोग यही डिस्कशन करेंगे एंड मैं जो फीस स्ट्रक्चर का ब्रेकअप होता है वो भी आपको बता दूंगा, ठीक है। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो don't forget to subscribe this channel and hit the bell icon to get latest notifications from my channel. And obviously guys आपको मैं और एक चीज कहूंगा, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram group and WhatsApp group का लिंक दिया हुआ है, आप लोग वहां पर ज्वाइन कर सकते हो, जहां पर मैं काउंसलिंग रिलेटेड बहुत सारे डेटा फैक्ट्स ये भेजता रहता हूं, ठीक है। तो चलिए लेट्स स्टार्ट our video. पहले ही मैं बता देना चाहता हूं, यहां पर जो दिया हुआ है 52450 ये वाला फैक्ट, ये टोटल मतलब आपका सब सेमेस्टर मिलकर मतलब कोर्स, ठीक है, कोर्स ये जो दिया हुआ है ये टोटल कोर्स का फीस स्ट्रक्चर है, ठीक है, कोर्स फीस स्ट्रक्चर है। ये कोई ऐसा नहीं है कि पर सेमेस्टर और समथिंग कुछ, ये तो प्राइवेट Medical College में जनरली होता है इस टाइप का, लेकिन ये गवर्नमेंट Medical College है, Diamond Harbour Government Medical College. And यहाँ पर जो फीस स्ट्रक्चर है 52,450, ये टोटल कोर्स का है, ठीक है। जहां पर ब्रेकअप मैं आपको समझा देता हूं, यहां पर रजिस्ट्रेशन फीस जनरली पड़ता है टू थाउजेंड रुपीज, जो आपको बाद में करवाना पड़ेगा। एडमिशन फीस है वन थाउजेंड रुपीज, ट्यूशन फीस है फोर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज, जो नाइन सेमेस्टर को मिलकर दिया गया हुआ है, ठीक है। ये, ये भी ब्रेकअप करके मैं आपको समझा दे रहा हूं। एग्जाम फीस है seven thousand six hundred rupees, library fees है वन थाउजेंड रुपीज। तो यहां पर आप लोग देख सकते हो ट्यूशन फीस जो दिया हुआ है फोर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज, इसको भी मैं पार्ट में सेपरेट कर रहा हूं। फोर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज मतलब पर मंथ आपको देना पड़ेगा सेवन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज एंड ये सिक्स मंथ बाद बाद आपको देना पड़ेगा, मतलब सेवन फिफ्टी इंटू सिक्स, ठीक है। एंड मेडिकल में लगभग नाइन सेमेस्टर्स होते हैं, तो नाइन सेमेस्टर्स मिलकर आप लोग ये काउंट कर लो, टोटल देख पाओगे फोर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज, मतलब फाइव पॉइंट फाइव ईयर्स में ट्यूशन फीस होगा आपका फोर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज, ठीक है। तो एडमिशन के टाइम पे भैया हमें कितना देना पड़ेगा इसके बारे में भी हमें बता दीजिए, ठीक है। इसके बारे में मैं बताऊंगा। At, at, at the time of admission आपको देना पड़ेगा ये सेवन फिफ्टी इंटू सिक्स, मतलब सिक्स महीने का, छह महीने का आपको ट्यूशन फीस यहाँ पर देना पड़ेगा जो है फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज। इसके साथ आपको one thousand rupees admission fees and one thousand one hundred ten rupees extra देना पड़ेगा, ठीक है। मतलब लगभग आपको टोटल देना पड़ेगा एडमिशन के टाइम पे सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड टेन रुपीज, ठीक है। ये इतना बड़ा कोई अमाउंट आपको देना नहीं पड़ेगा, आपको ये अमाउंट देना पड़ेगा एडमिशन के टाइम पे जो आप कैश में और ऑनलाइन भी दे सकते हो, ठीक है? ये समझ लेना, कैश में भी दे सकते हो, ऑनलाइन में भी दे सकते हो। और यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट्स का क्वेश्चन था, भैया आपके Medical College में जो हॉस्टल फीस होता है वो क्या है जनरली, ठीक है? तो यहाँ पर गाइस देख लो, हमारे Medical College में जो हॉस्टल फीस है वो है ट्वेंटी रुपीज पर मंथ, ठीक है? तो ये छोटा मोटा फैक्ट था जो आपको जानना जरूरी था। बहुत स्टूडेंट्स ने रिक्वेस्ट किया था कि भैया Diamond Harbour के ऊपर एक वीडियो बनाइए, तो मैं ये सोच रहा हूँ एक ब्लॉग वीडियो और समथिंग कुछ बनाऊँ, कहाँ से जाना पड़ेगा Diamond Harbour, कौन सा ट्रेन पकड़ना पड़ेगा, इन सब के ऊपर एक वीडियो बहुत जल्द से जल्द आएगा दो तीन वीक के अंदर, ठीक है? तब तक के लिए guys stay tuned and if you are new to my channel then don't forget to subscribe this channel and hit the bell icon to get latest notifications from my channel. Thank you guys.